श्रावण मास आरंभ हो चुका है और श्रावण मास में हम सब भोलेनाथ की उपासना करते हैं, भोलेनाथ का स्मरण करते हैं और सात्विक जीवन शैली अपनाते हैं। कुछ लोग श्रावण मास के प्रत्येक सोमवार को व्रत रखते हैं, उपवास रखते हैं, तो कुछ पूरा महीना उपवास करते हैं। पर एक प्रश्न जो आप सबसे प्राप्त हुआ जब हमने आपसे ये पूछा कि क्या आप श्रावण मास में उपवास कर रहे हैं, तो बहुत सारे हमारे साधकों ने, दर्शकों ने प्रश्न किया कि आचार्य जी, प्याज और लहसुन का सेवन हम उपवास में या पवित्र दिनों में क्यों नहीं करते? आइए आज करते हैं इसका वैज्ञानिक विश्लेषण। नमस्ते, मैं हूं acharya pratishtha. आज हम बात कर रहे हैं कि प्याज और लहसुन तो vegetarian food है, लेकिन फिर भी उपवास के दिनों में या व्रत के दिनों में या पूजा पाठ में या फिर भगवान को जिस भोजन का हम भोग लगाते हैं उसमें, या स्पिरिचुअल लाइफ जी रहे लोग या यौगिक जीवन की गहराइयों में उतर चुके लोग, क्योंकि वो तो सबसे ही बड़ा अध्यात्म है, वो लोग प्याज और लहसुन का सेवन क्यों नहीं करते? हालांकि इससे जुड़ी अनेकानेक लोक कथाएं भी आपको सुनने को मिल जाएंगी, पर insight to indian culture में हम बात करते हैं वैज्ञानिक पक्ष की, वैज्ञानिक पहलू की। इसको बहुत अच्छे से समझिए। प्याज और लहसुन, अगर हम यौगिक आहार की बात करें या आयुर्वेद के अनुसार भी आहार की बात करें, तो हमारा आहार, हमारा डाइट तीन कैटेगरीज में बटा हुआ होता है: सात्विक, राजसिक और तामसिक। सात्विक आहार वो होता है जिसे खाने से हम शांत रहें, क्योंकि सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि जैसा खाए अन्न वैसा होए मन, वैसा होए तन और वैसा होए जीवन। जैसा भी हम आहार लेते हैं हमारा मन भी वैसा होता है, हमारी भावनाएं भी ऐसी होती हैं, फीलिंग्स भी वैसी हो जाती हैं, हमारा तन भी उसी के अनुसार ढल जाता है और हमारा जीवन भी उस भोजन के ही अनुसार ढल जाता है। तो जब हम सात्विक आहार लेते हैं तो हम शांत रहते हैं, मन प्रफुल्लित रहता है, हम हल्कापन अनुभव करते हैं, शरीर में भारीपन नहीं लगता और हमारी आध्यात्मिक उन्नति होती है। जब हम राजसिक भोजन लेते हैं तो हम थोड़े से उग्र रहते हैं, हमारे भीतर शौर्य और वीर्य जैसी वीरता जैसे भाव उत्पन्न होते हैं और थोड़ा बहुत एक्साइटमेंट भी होता है। लेकिन जब हम तामसिक भोजन लेते हैं तो तामसिक भोजन हमारे शरीर में भारीपन लाता है, हमारे भीतर विकृतियां पैदा करता है, हमारे भीतर हिंसा, तनाव, अवसाद जैसे गुणों को जागृत करता है।
और हम साधना के पथ पर चल नहीं पाते, शरीर में भारीपन को अनुभव करते हैं। अब इसको ऐसे समझिए कि जब भी आप फर्स्ट स्टैंडर्ड में हैं तो उसके बाद आप सेकंड पर जाना चाहेंगे, थर्ड पर जाना चाहेंगे, या फिर आप नर्सरी की तरफ बढ़ेंगे? नहीं, हम जिस स्टेज पर हैं उससे एलिवेट होना चाहते हैं, उससे ऊपर उठना चाहते हैं। पर जब, और यही हम साधना में करते हैं, जब आप उपवास करते हैं, व्रत करते हैं, आप ऐसे फूड लेते हैं जो आपको लाइट फील कराएं, जिसमें हमारी एनर्जीज अपवर्ड हो। जब आप मेडिटेशन करते हैं तो एनर्जीज को अपवर्ड फील करते हैं। इनफैक्ट हम पद्मासन में भी इसीलिए बैठते हैं क्योंकि वो पोस्चर हमें धीरे-धीरे ग्रेविटेशनल फोर्स से ऊपर ले जाता है। पद्म यानी लोटस, और लोटस क्या होता है, वो कीचड़ में भी पैदा होता है, लेकिन कीचड़ उसको लग भी नहीं पाता, वो कीचड़ से हमेशा ऊपर उठा रहता है। तो इसी तरह से हम जितनी भी स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस करते हैं वो अपने को सेल्फ एलिवेट, सेल्फ एलिवेशन के लिए करते हैं, आत्म उन्नति के लिए करते हैं। बट वहीं अगर हम ऐसा भोजन करें जो हमारे को अपवर्ड जाने की जगह, उन्नति की जगह नीचे की तरफ हमारी ऊर्जा को लाए, एनर्जीज को डाउनवर्ड लाए, तो हम कॉन्ट्रडिक्शन करेंगे। अब समझिए ऐसा क्यों होता है। पहली चीज, प्याज और लहसुन गंध युक्त भोजन है। है तो वो कंद क्योंकि धरती के भीतर उग रहा है, लेकिन है वो गंध से जुड़ा हुआ, उसके अंदर स्मेल है। और आप इस चीज से अंदाजा लगा लीजिए कि जिस प्याज को काटने मात्र से आपकी आंखों में से पानी आने लगता है, उस प्या-, प्याज को सेवन करने मात्र से पूरे दिन आपके मुंह में से स्मेल आती है, और फिर वो स्मेल धीरे-धीरे आपके पसीने में भी आने लगती है, आपके वस्त्रों में भी आने लगती है। और वो प्याज जब भीतर जाता है तो वो क्या करता है? हाँ, लेकिन ये समझना महत्वपूर्ण है कि प्याज और लहसुन के औषधीय गुण बहुत हैं, लेकिन किसको क्या खाना है ये हमें निर्धारित करना है। जहां हम पवित्रता की बात कर रहे हैं, जहां हम प्योरिटी की बात कर रहे हैं, जहां हम शुद्धता की बात कर रहे हैं, जहां हम उपवास रख रहे हैं, भगवान को भोग लगा रहे हैं, जिसने ये मान लिया कि मेरे भीतर ही भगवान है, तो वो तो अपने भीतर वही भोजन डालेगा जो भोग का भोजन है, जिसमें गंध ना हो, दुर्गंध ना हो, जिसमें भारीपन ना हो, जिसमें तामसिक प्रवृत्ति ना हो, जो सात्विक हो। ऐसे ही लहसुन क्या करता है? लहसुन तामसिक है। जब आप लहसुन खाते हो आपके ब्लड का सर्कुलेशन तुरंत बढ़ जाता है। इसलिए किनको कहा जाता है लहसुन खाओ? सियाटिका के पेशेंट्स को, क्योंकि या वेरिकोस वीन्स के पेशेंट्स को, क्योंकि उनका जो ब्लड है वो थिक हो गया है, जिसकी वजह से वो नर्व्स में जा नहीं पा रहा है। तो उनको हम क्या बताते हैं, आयुर्वेद क्या बताता है, योग क्या बताते हैं कि प्रातः काल उठते के साथ आप लहसुन की फली लेकर के कच्ची चबा लीजिए। क्यों? क्योंकि ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ जाएगा। लेकिन ऑन अदर साइड डिप्रेशन के पेशेंट्स, जिनको लाइफ में स्ट्रेस है, टेंशन है, एंजाइटी है, नेगेटिविटी है, हिंसा की प्रवृत्ति है, मन करता है कि किसी को हर्ट करें, ये सब प्रॉब्लम्स होती हैं, उनको सबसे पहले लहसुन और प्याज बंद करवाया जाता है, क्योंकि ये आपकी इस उग्र प्रवृत्ति को और बढ़ाएगा।
तो अगर आप राजसिक और उससे भी आगे सात्विक जीवन जीना चाहते हैं तो सात्विक ही आहार लीजिए, ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। तो हमें ये समझ में आया कि भोजन ये कोई कोई वो नहीं है कि भाई मतलब अरे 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 अछूत है उसको छूना नहीं है, नहीं, आप अपनी प्रवृत्ति के अनुसार। लेकिन हाँ, अगर आप स्पिरिचुअल लाइफ जी रहे हैं, योगमय जीवन जी रहे हैं, तो इन्हें अवॉइड करें। इसके साथ साथ एक और बहुत महत्वपूर्ण पक्ष इसमें जुड़ता है, वो ये कि जो भी रूट प्लांट्स हैं, क्योंकि साधना की स्टेजेस हैं, एक स्टेज बिल्कुल जब हम आध्यात्मिक जगत से दूर हैं, हमें किसी की पीड़ा से पीड़ा अनुभव नहीं हो रही है, तो, तो हम जानवरों को भी काट करके खा रहे हैं। आगे आगे तो मुझे लगता है मनुष्य मनुष्य को ही ना काट करके खाने लगे, जितनी हिंसा बढ़ती जा रही है। फिर एक स्टेज आती है उन लोगों के जीवन में भी कि उनको लगता है कि नहीं, मैं क्यों किसी की जान लूं, हत्या लूं अपने स्वाद के कारण, या कभी-कभी उसे तो अब हेल्थ से भी जोड़ दिया गया है। फिर उसके बाद एक स्टेज आती है कि हम किसी भी चीज़ को हर्ट नहीं करना चाहते। तो बहुत सारे जो इतने एलिवेटेड सोल्स हैं वो उन प्लांट्स को भी नहीं खाते जिनको हम रूट से तोड़ते हैं, क्योंकि अभी तक हम जिस प्लांट को ले रहे हैं, प्लांट को नहीं खत्म कर रहे हैं, वो तो जो प्लांट फल दे रहा है हम उसका सेवन कर रहे हैं, सब्जी दे रहा है उसका सेवन कर रहे हैं। लेकिन जब हम रूट वाले प्लांट्स को जो बिल्कुल जड़ से निकाल लेते हैं तो हम प्लांट को ही खत्म कर देते हैं। तो वो उस प्लांट को भी ठेस नहीं पहुंचाना चाहते, इसलिए वो प्याज, लहसुन, कुछ लोग आलू तक का भी सेवन नहीं करते हैं। तो ये भी एक पहलू है। पर अगर हम इसको बिल्कुल वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखें, शरीर के विज्ञान से, मन के विज्ञान से, भाव के विज्ञान से, तो उसमें ये क्योंकि हमारे शरीर को भारी करता है, हमारी स्पिरिचुअल जर्नी को हैम्पर करता है, इसलिए स्पिरिचुअल जर्नी पर चलने वाले लोग इसका सेवन नहीं करते हैं। तो अगर आप सात्विक जीवन जी रहे हैं, स्पिरिचुअल लाइफ जी रहे हैं, आत्म उन्नति चाहते हैं, तो इन भोजन से दूर रहिए। और ये भी समझ लीजिए कि किनको ये सुबह खाने को बताया गया, जिन्होंने ऑलरेडी अपना भोजन, जीवन शैली बिगाड़ करके आज इस स्टेज में आए हैं कि वो उनको खाना पड़ रहा है। बट अगर आप बिगनिंग से ही सात्विक जीवन जिएंगे तो ये समस्याएं होंगी ही नहीं और हमें इस तरह के तामसिक भोजन नहीं करने पड़ेंगे। पर ये पूरी तरह से vegetarian है, इसमें ऐसा नहीं है कि कोई पाप है, लेकिन ये सत्य है कि ये हमारे शरीर को भारी करता है, हमारे, हमें उग्र बनाता है, हमें स्ट्रेस, टेंशन, एंजाइटी, डिप्रेशन की ओर ज़्यादा लेकर के जाता है, हमारी चीयरफुलनेस, हैप्पीनेस को कम करता है और हमारे शारीरिक लेवल्स को भी डाउन करता है और हमारे मानसिक और आध्यात्मिक उन्नति को भी डाउन करता है। तो आज आपको समझ में आ गया प्याज और लहसुन क्यों नहीं खाएं। आप देखिए ना, आप क्यों अपना परफ्यूम लगा करके जाते हैं? क्योंकि आपको खुशबू पसंद है। कोई तो लहसुन रगड़ के क्यों नहीं जाते कहीं पर? क्यों? क्योंकि हमें दुर्गंध आती है, है ना? और जो लहसुन प्याज का सेवन करने वाले उनको ज़्यादा परफ्यूम्स, डिओड्रेंट्स लगाने पड़ते हैं। जो लोग सात्विक जीवन जीते हैं, अब जैसे हम, हमें कोई परफ्यूम डिओड्रेंट की आवश्यकता नहीं पड़ती। क्यों? क्योंकि पसीने में दुर्गंध नहीं है। पसीने में दुर्गंध किसकी होगी? जो तामसिक भोजन करता है। पसीने में दुर्गंध किसकी होगी? जो प्योरिटी को मेंटेन नहीं करता है ना। और जो जब हम स्पिरिचुअल लाइफ जीते हैं तो शौच, शुचिता योग का एक अभिन्न अंग है। और अगर आप शुचिता चाहते हैं, प्योरिटी चाहते हैं, आप चाहते हैं आपके व्यक्तित्व में सुगंध हो, दुर्गंध ना हो, आपका व्यक्तित्व प्रफुल्लित हो, आपकी एनर्जीज अपवर्ड हो, तो हमें तामसिक भोजन नहीं करना चाहिए। प्याज और लहसुन दोनों तामसिक प्रवृत्ति के ही भोजन है। आज के एपिसोड में इतना ही। अगर आपके मन में कोई और प्रश्न है, कोई और संशय हमें भेजिए। श्रावण मास चल रहा है और सावन के महीने के कोई भी प्रश्न जुड़े हुए हों, भाई हम तो पूरा महीना उपवास कर रहे हैं, आप सोमवार सोमवार कर रहे हैं या पूरा महीना कर रहे हैं, और अगर आप जानना चाहते हैं उपवास क्यों करते हैं तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर शेयर करवाएंगे, क्योंकि हमने इस पर पूरा एपिसोड शेयर किया था। आपको पता होना चाहिए कि आपकी संस्कृति में कोई भी चीज़ बिना कारण नहीं होती। अगर आपके मन में कोई भी संशय है, कोई भी प्रश्न है, तो हमें ज़रूर ज़रूर भेजिएगा। और आने वाले अगले एपिसोड में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पर बात करने वाले हैं, वो है हमारी नाभि का महत्व, नेवल, साइंस ऑफ नेवल। नाभि को सेकंड ब्रेन भी कहा गया है। क्यों कहा गया है और आप अपनी नाभि, नाभि को भारतीय संस्कृति में इतना ज़्यादा महत्व क्यों दिया गया है, उसके पीछे के छुपे हुए रहस्य क्या है, उनके बारे में हम बात करेंगे। तो आप खुश रहें, आनंदित रहें। अगले फ्राइडे को मिलेंगे फ्राइडे फैक्ट्स विद acharya pratishtha में, लेकिन प्रतिदिन मिलेंगे अलग-अलग सेगमेंट्स के साथ, अलग-अलग कार्यक्रमों के साथ। सभी के लिए शुभकामनाएं, आशीर्वाद, हरिओम।